दोस्त के kidney में स्टोन था, फिर उसने बियर पीना चालू किया, केवल तीन महीने में उसके kidney का स्टोन निकल गया, लेकिन अगले तीन साल में उसकी kidney निकल गई। हा हा हा। तो एक जोक था, जोक इसलिए आपको बताया कि किडनी स्टोन के ऊपर में लोग हमेशा बोलते हैं, डॉक्टर भी कोई सलाह देते कि आप बियर पिया करो, लेकिन बियर हानिकारक हो सकती है, शरीर के लिए बियर हानिकारक हो सकती है, इसलिए किडनी स्टोन है तो क्या करना चाहिए आज के टेस्टिमोनी में हम देखने वाले। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Samir Sharad Deshkar, मैं नागपुर शहर में रहता हूँ और atomy इंडिया में एज ए स्पेशल एजेंट करके काम करता हूँ। तो आज हम एक टेस्टिमोनी देखने वाले, एक महिला की टेस्टिमोनी है। गॉलब्लैडर के अंदर स्टोन होता है, गॉलब्लैडर आप जानते होंगे, और किडनी स्टोन, ये दोनों के ऊपर में एक बहुत ही अच्छी टेस्टिमोनी है, लेकिन hemohim के नहीं है। Alaska omega three, Alaska E जो omega थ्री आता है उसके ऊपर की टेस्टोमनी है। हमारे अलास्का omega थ्री नहीं है हिंदुस्तान में, लेकिन omega थ्री है जो जस्ट लाइक अलास्का के समान ही है, तो उस omega थ्री भी, भी काम करेगा। तो सबसे पहले गॉलब्लैडर क्या हो ये देख लेते हैं। किडनी स्टोन तो नॉर्मली लोगों को मालूम होता है, लेकिन गॉलब्लैडर क्या है और गॉलब्लैडर के अंदर में omega क्यों काम करता है। वैसे तो इसके दो तीन रीजंस होते हैं गॉलब्लैडर में स्टोन होने के, तीनों रीजंस मैं आपको बताता हूं और मेरी ये सलाह रहेंगी, सलाह क्या रहेंगी मैं आखिरी में बताऊंगा, ठीक है। तो what is gall bladder? Gall bladder को पित्ताशय की पथरी भी कहा जाता है, पित्ताशय की पथरी कहा जाता है। पाचन के लिए आवश्यक एंजाइम के सुरक्षित रखने वाले महत्वपूर्ण अंग यानी पित्ताशय। पाचन के लिए आवश्यक जो एंजाइम होता है उसको सुरक्षित रखता है, वो वाला अंग होता है हमारा पित्ताशय। पित्ताशय के से जुड़ी सबसे प्रमुख समस्या ही यही होती है कि पित्ताशय के पथरी, इसमें स्टोन बनने की आशंका बहुत ज्यादा होती है या बहुत अधिक होती है। पित्ताशय के अंदर में स्टोन बनने की आशंका, शंका बोलूं या आशंका बोलूं, बहुत ज्यादा होती है। दरअसल जब गॉलब्लैडर में तरल पदार्थ यानी लिक्विड पदार्थ की मात्रा सूखने लगती है, जैसे शरीर के अंदर में हम लिक्विड सूखने लगता है तो समझ में आता ना हमारा गला सूखने लगता है, वैसे गॉलब्लैडर के अंदर में जब तरल पदार्थ की मात्रा सूखने लगती है तो उसमें उसके अंदर में जो मौजूद चीनी होता है, नमक होता है और कुछ माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं, वो एक साथ जमा हो जाते हैं। कोई भी चीज़ जब सूख जाती है तो उसके अंदर में चीनी भी होता है, नमक भी होता है और कुछ माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हो जाते हैं, सूखने के कारण एक साथ जमा हो जाते और छोटे-छोटे पत्थरों जैसा रूप धारण कर लेते, जिन्हें गॉलब्लैडर स्टोन कहा जाता है। क्या कहा जाता है उन्हें? Gallbladder stone. क्यों? चीनी चमक, चीनी नमक और कुछ माइक्रोन्यूट्रिएंट्स होते हैं, इन सूखने के कारण एक साथ जमा हो जाते हैं, जिसके कारण गॉलब्लैडर के अंदर में स्टोन हो जाता है। ठीक है, अब दूसरा पॉइंट होता है जब ब्लैडर में, गॉलब्लैडर में ब्लैक या ब्राउन कलर के स्टोन होते हैं। आपने देखा होगा या डॉक्टर बहुत से रिपोर्ट में भी नजर आता है, ब्लैक और ब्राउन डॉक्टर बताते हैं स्टोन है, तो उन्हें पिगमेंट स्टोन्स कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पिगमेंट स्टोन्स कहा जाता है। कई बार गॉलब्लैडर के अंदर में अनकॉन्जुगेटेड, अनकॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन नामक तत्व का संग्रह होने लगता है। एक बिलिरुबिन नामक तत्व होता है, उसका संग्रह होने लगता है, तो इसमें पिगमेंट स्टोन, स्टोन की समस्या होने लगती है, पिगमेंट स्टोन की समस्या क्रिएट होती है। और ये मैं डरा नहीं रहा हूं, लेकिन बहुत बड़ी भयंकर और गंभीर समस्या है। ये पिगमेंट स्टोन जो होते हैं बहुत बड़ी गंभीर समस्या होती है शरीर के लिए। गॉलब्लैडर में गड़बड़ी की वजह से कई बार क्या होता है, गड़बड़ी जब हो जाती है तो कई बार पित्त, हमारा जो पित्त होता है वो बाइल डक्ट में जमा होने लगता है, जो बाइल का डक्ट होता है उसके अंदर जमा होता होने लगता है, जिससे जॉन्डिस भी हो सकता है। जॉन्डिस एक खतरनाक बीमारी जिसके कारण आदमी मर भी सकता है, तो जॉन्डिस भी हो सकता है गॉलब्लैडर के अंदर में पिगमेंट स्टोन के कारण। अगर आंतों में जाने के बजाय बाइल पैनक्रियाज में चला जाए, आंतों के अंदर बाइल जाना चाहिए, जो बात करें डक्ट होता है उसके थ्रू, लेकिन बाइल अगर पैनक्रियाज में चला जाए तो उससे क्रोनिक पैनक्रियाज नामक गंभीर समस्या होती है। क्रोनिक पैनक्रियाज नामक एक गंभीर स्थिति पैदा हो सकती है। अगर सही सम-, समय पर उपचार न कराया जाए तो गॉलब्लैडर में कैंसर भी हो सकता है, कैंसर की समस्या भी पैदा हो सकती है। अब नॉर्मली अब जो बात मैं कर रहा हूं आपको कि omega थ्री क्यों काम करता है, ठीक है, तो पित्त में पथरी बनना यानी पथरी बनना, एक पित्त का स्टोन बनना बात करूं, एक भयंकर पीड़ादायक रोग है, बहुत दर्द होता है। पित्त में कोलेस्ट्रॉल और पिगमेंट नामक दो तरह का बनता है, दो तरह का ही बनता है। पित्त में कोलेस्ट्रॉल बनेगा या पिगमेंट नामक दो तरह से ही गॉलब्लैडर के अंदर में स्टोन बनता है। लेकिन 80% पथरी जो होती है गॉलब्लैडर की कोलेस्ट्रॉल से ही बनती है। कोलेस्ट्रॉल से ही 80% जो पथरी होती है गॉलब्लैडर में बनती है, पित्त लीवर में बनता है और इसका संग्रह गॉलब्लैडर में होता है। हमारे लीवर के अंदर पित्त बनता है और उसका संग्रह गॉलब्लैडर में होता है। यह पित्त फैट युक्त भोजन को पचाने में मदद करता है। जो पित्त होता है वो फैट युक्त भोजन को पचाने में मदद करता है। लेकिन जब पित्त में कोलेस्ट्रॉल और बिलिरुबिन की मात्रा इकट्ठा हो जाती है या ज्यादा हो जाती है तो पत्थर का निर्माण होता है। यानी जो हमारा पित्त है उसके अंदर कोलेस्ट्रॉल और बिलिरुबिन की मात्रा अगर बहुत ज्यादा संग्रहित हो जाती है, इकट्ठा हो जाती है, तो स्टोन बन जाते हैं।
इसीलिए इन स्टोन के ऊपर में जो gallbladderstone है इसके ऊपर में omega 3 काम करता है, क्योंकि उसके अंदर कोलेस्ट्रॉल से स्टोन बना हुआ था। आप बात समझ गए होंगे क्यों काम करता है। और 80% नॉर्मली कोलेस्ट्रॉल वाले ही स्टोन बनते। अब दूसरा होता है किडनी स्टोन। क्या होता है नॉर्मल बताऊंगा। शरीर में पानी की कमी पथरी का मुख्य कारण क-, होता है, यानी हमारे को जो किडनी स्टोन होता है पुरुषों में वो पानी के कमी के कारण होता है। दरअसल यूरिक एसिड जो होता है मूत्र का एक घटक पतला करने के लिए पर्याप्त पानी चाहिए होता है। मूत्र के अंदर एक घटक होता है यूरिक एसिड, उसको पतला करने के लिए बहुत ज्यादा यानी पर्याप्त पानी बात करूं चाहिए, और ऐसा न होने पर मूत्र जो हमारा पेशाब है अधिक अम्लीय बन जाता है, बहुत ज्यादा अम्लीय बन जाता है। यह अम्लीय गुर्दे की पथरी का मुख्य कारण है, यानी किडनी स्टोन का मुख्य कारण यह अम्लीय पदार्थ है। तो ये था, अ, क्यों पथरी होती है, यानी दोनों तरह की पथरी मैंने आपको बता दिया, ठीक है। यानी ग्लैड, अ, gallbladderstone क्यों होता है और किडनी स्टोन क्यों होता है। अब देखते हैं टेस्टोमनी। टेस्टोमनी में आपको पता चलेगा कि किस तरह से omega 3 ने काम किया है, और इसको मैं ट्रांसलेट भी करके बताने वाला हूं।
Actually noon, kaya ako gumamit ng, ah, omega 3. Ito po yung omega 3, no, ng ating, ah, product. Dahil, ah, mataas po yung aking, ah, bad cholesterol. Wala po akong balak kung ano pa man dahil ako po ay isang, ah, advice na po ako ng doctor ko para magpa-opera ng aking gallstone.
तो ये टेस्टोमनी में जो महिला थी इनका नाम था रोजा लिंडा है। यह कहती है इन्होंने Atomy का omega 3 लिया, इसके पीछे कुछ कारण था, यानी सिर्फ इन्होंने इनको गॉलब्लैडर की समस्या थी करके नहीं लिया था, इसके पीछे इनका कारण था। ये कहती है मेरा बैड कोलेस्ट्रॉल बहुत ज़्यादा हाई था, मेरे को इसको लेने का यानी, अ, Atomy का omega 3 लेने का विचार नहीं था। ये कहती है इनका कोलेस्ट्रॉल जो बैड कोलेस्ट्रॉल है बहुत ज़्यादा था, जिसके कारण इन्होंने omega 3 लिया, लेकिन पहले इनका omega 3 लेने का विचार नहीं था Atomy का, क्योंकि डॉक्टर ने इनको गॉलब्लैडर के अंदर स्टोन था तो gallbladderremoval करने के लिए कहा था, निकालने के लिए कहा था। डॉक्टर ने गॉलब्लैडर, इनका जो गॉलब्लैडर था तुरंत निकालने के लिए कहा था, तुरंत उसको रिमूव करने के लिए कहा था, शरीर से अलग करने क-, क-, करने के लिए कहा था, क्योंकि इनकी उम्र बहुत ज़्यादा थी और स्टोन जो था गॉलब्लैडर के अंदर में उसका साइज भी बड़ा हो रहा था, दिन ब दिन साइज बढ़ रहा था। ये महिला कहती है मैं इस बारे में सोच रही थी कि एक शरीर से कोई पार्ट है शरीर का उसको अलग करने से क्या तकलीफ हो सकती है, ये सोच रही थी। और इसीलिए इन्होंने सोचा कि नहीं अभी कुछ दिन रुक जाते, कुछ दिन मैं गॉलब्लैडर का ऑपरेशन नहीं करती, शरीर से मैं इसको एक तरह का खिलवाड़ हूँगा, इसलिए मैं इसको शरीर से निकालती नहीं। तो इन्होंने कहीं से इनको पता चला और atomy का omega 3 लिया। तो इन्होंने, इस महिला ने atomy का omega 3 just for LDL and bad cholesterol के लिए लिया और किसी चीज के लिए इन्होंने omega 3 नहीं लिया था, ठीक है। लेकिन एक महीना omega 3 लेने से ये महिला कहती इनका बैड कोलेस्ट्रॉल घट गया, जो बैड कोलेस्ट्रॉल बहुत ज़्यादा हाई था उसका लेवल कम हो गया। बाद में इन्होंने अल्ट्रासाउंड किया, एक महीने बाद इन्होंने अल्ट्रासाउंड किया तो रिजल्ट देखा, यानी उनको तो निकालना था ना, आपको तो बताया मैंने पहले कि उनको उनका जो गॉलब्लैडर था वो डॉक्टर ने रिमूव करने के लिए बोला था, तो गॉलब्लैडर के लिए वो रिमूव करना था, इसलिए उन्होंने अल्ट्रासाउंड किया तो उनको दिखा कि गॉलब्लैडर का स्टोन रिमूव हो चुका है, गॉलब्लैडर के अंदर में किसी तरह का कोई भी स्टोन नहीं है और इनका ऑपरेशन डॉक्टर ने कैंसिल कर दिया। डॉक्टर ने इनको कहा कि आपके गॉलब्लैडर के अंदर अब स्टोन नहीं है तो आपको आपके शरीर से गॉलब्लैडर रिमूव करने की जरूरत नहीं है। यह सुनकर महिला बहुत खुश हुई और उन्होंने ये एक्सपीरियंस जो था इनके ऑफिस मेट्स, ऑफिस में जो काम करती थी, वहां जो भी लोग काम करते थे उनके साथ ये एक्सपीरियंस इन्होंने शेयर किया। उन्होंने कहा मेरा ऑपरेशन omega 3 के कारण कैंसिल हो गया, मेरा गॉलब्लैडर जो शरीर से निकालना था, जो मैंने atomy का omega 3 कंज्यूम किया उसके कारण ये मेरा ऑपरेशन कैंसिल हो गया और मुझे गॉलब्लैडर निकालना नहीं पड़ा। मेरी ऑफिस मेट, वो महिला कहती है इनके ऑफिस मेट ने भी omega 3 को ट्राई करने की ट्राई करना चाहा, इन्होंने omega 3 दिया क्योंकि उनकी जो ऑफिस मेट थी उनको किडनी स्टोन का इशू था, kidney में उनके स्टोन था। तो हुआ ये, उन्होंने omega 3 लिया तो उनकी kidney का स्टोन भी पूरी तरह से डिसॉल्व हो गया। वो महिला के kidney का स्टोन भी, यानी ये जो महिला अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रही है, अपनी टेस्टोमनी शेयर कर रही है, इन्होंने किसी को बताया था उनके kidney में स्टोन था और omega 3 लेने से उनके kidney का स्टोन भी रिमूव हो गया था, डिसॉल्व हो गया था। तो ये महिला कहती है atomy के प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा कारगर है और यूजफुल है, रिजल्टफुल है। तो ये थी टेस्टोमनी, ये जो मैंने आपको अभी बताया ये थी atomy omega 3 की टेस्टोमनी गॉलब्लैडर और किसके ऊपर थी, किडनी स्टोन के ऊपर, गॉलब्लैडर और किडनी स्टोन के ऊपर। मैं सिर्फ आप लोगों को एक ही सलाह दूंगा, अगर आप omega 3 लेते हैं किडनी स्टोन के लिए या गॉलब्लैडरstone के लिए, तो साथ में hemohim भी रखिए, कॉम्बिनेशन में लीजिएगा, क्योंकि हो सकता है जो गॉलब्लैडर की जो स्थिति होती है, अलग-अलग तरीके के गॉलब्लैडर होते हैं, अगर आप 80% में है तो डेफिनेटली रिमूव हो सकता है, लेकिन अगर 80% में आप नहीं आते तो हो सकता है रिमूव ना हो गॉलब्लैडर का स्टोन। तो इसीलिए hemohim भी ट्राई कीजिए, साथ में डॉक्टर के एडवाइस भी रखिए। तो आज की टेस्टिमोनी कैसे लगी जरूर बताइएगा। और जिनको भी गॉलब्लैडर का स्टोन है, गॉलब्लैडर रिमूव करने के लिए डॉक्टर ने कहा है kidney के अंदर स्टोन होता है, नॉर्मल बात है, आजकल किडनी स्टोन की समस्या बहुत से लोगों को है, तो ये टेस्टिमोनी उन तक पहुंचाइए। इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, ताकि हर किसी के पास यह जानकारी पहुंच पाए और अच्छा प्रोडक्ट उनके पार्ट से, शरीर के, शरीर के अंदर जो पार्ट है उसको, यानी गॉलब्लैडर समान पार्ट को रिमूव करने से बचा सके। ठीक है, क्योंकि गॉलब्लैडर का हमारे शरीर में बहुत महत्वपूर्ण काम भी होता है। ठीक है, तो इसीलिए इस वीडियो को लोगों तक शेयर कीजिएगा। तो आज का वीडियो यहीं तक था। जिसको भी ये प्रोडक्ट चाहिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा नंबर दिया हुआ है, वहाँ मुझसे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। तो नमस्कार, जय श्री राम, फिर मिलेंगे इसी तरह के नए वीडियो में।